तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप सबका स्वागत है Movie tech पे। आज मैं आप सबके लिए लाया हूँ सलार मूवी का एक्सप्लेनेशन। कैसा लगा होगा आपको? अच्छा चलिए बताता हूँ कैसी मूवी है यार ये, क्योंकि मैं तो देखा था हॉल में, भाई बहुत जहरीली मूवी है और बहुत मज़ा भी आया था देखने में, क्यों क्योंकि इसलिए मैं आपके लिए भी लेके आया हूँ। प्रभास की बहुत तगड़ी मूवी है, प्रशांत नील की भी बहुत तगड़ी, के जी एफ के बाद यही मूवी थी एक जो कि तबाही मचाने वाली थी, इसलिए मैं आप सबके लिए सोचा यार इतनी तबाही मची हुई है तो एक और तबाही ला देता हूँ आप सबके लिए। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे से बढ़ने से पहले यार आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते यार, सब्सक्राइब कर दिया करो यार, एक आप ही लोगों का तो सहारा है यार आगे बढ़ने का, सब्सक्राइब किया करो। मूवी की स्टार्टिंग होती है देवा वर्धा से, बोले तो सलार से होती है, बोले तो हमारे वर्धा का नाक का नाथुन उसका भाई छीन लेता है, रुद्रा नाम रहता है, बोले तो रुद्रा कौन रहता है हमारा गरुड़ा, हाँ तो नाथुन छीन लेता है। तो इन लोगों में नाथुन बहुत बड़ी चीज़ होती है। तो हमारा जाता है देवा डायरेक्ट लड़ाई करने, मारता है पीटता है उसके भाई से, फिर नाथुन छीनता है, फिर उसका भाई सैनिकों को भेज देता है इसका घर खाली करवाने के लिए, बोलता है कि वो कौन था वो लड़का, उसका निकालो, मारो पीटो जो करना है। तो उसकी माँ को मारने के लिए आता है, तो हमारा रुद्रा आता है, देवा आता है बचाने, तो देवा को भी बहुत मारते, तो लास्ट में हमारा वर्धा आता है, वर्धा हमारा उसका बेटा रहता है, बोले तो किसका, कबीले का सरदार का बेटा रहता है, उसकी चलती है। तो इसमें चार तरह की टेरिटरी दिखाई जाती है, इसमें बहुत बड़ी बड़े जगह का मालिक रहता है, तो उसमें उस जगह की जगह कड़ा हाथ में पहना रहता है, उससे लोगों को पता चलता है जिस तरह से ये किस रैंक का आदमी है। तो वर्धा को, वो देवा को बचाने के लिए वर्धा अपना कड़ा दान में दे देता है एक ठो आदमी को, बोलता है ये लो मेरी सबसे बड़ी वाली टेरिटरी तुम्हारे नाम करता हूँ, इन लोगों को छोड़ दो, ये मेरा हुक्म है। उसके कारण वर्धा को उसके पापा नफरत करने लगते वर्धा से, बोलते कि किसी भी आयरे गहरे को तुम अपना टेरिटरी दे दोगे, इसलिए वो उसे छोड़ देते हैं, उससे बातचीत बंद कर देते हैं। और वर्धा उसकी दूसरी बीवी का बेटा रहता है, इसलिए ज़्यादा प्यार, बहुत पहले बहुत ज़्यादा प्यार करते थे, इसलिए प्यार करना छोड़ देते हैं। तो हमारा देवा को बाहर भगा देता है, उसकी माँ के साथ भगा देता है। तो वर्धा को बहुत दुख लगता है कि उसके दोस्त को भगा देता है। तो वहाँ पर जंग छिड़ जाती है, मार पीट सब होता है कबीलों में, एक दूसरे का राज्य छीनने के लिए। एक कबीले में तीन तीन सम्राट रहते हैं, बोले तो तीन तीन कबीले रहते हैं। एक कबीला का नाम रहता है सौर्यांग कबीला, एक का नाम रहता है खन्नर कबीला, एक का कबीले का नाम रहता है मनार कबीला। तो वर्धा हमारा मनार कबीला का रहता है, लेकिन किसी को पता नहीं रहता है कि आगे कहानी में कितना बड़ा ट्विस्ट आने वाला है। उसको भगाने के बाद ना हमारे बाद में पिछला समय की ओर आता है कहानी कि जंग होती रहती है, उसमें से एक सौर्यांग कबीला वाला राजा रहता है, उसका राजा मर जाता है, तो उसके भाई को ख-, उसके भाई को बनाना रहता है राजा। तो हमारे खन्नर कबीला वाले करते हैं यह है कि सबको को मार डालता है, खुद राज करने लगता है, सौर्यांग कबीला ख़त्म हो जाता है। तो खानसार एक जगह रहता है, उसी में ये जंग होती है।
और दुनिया से पूरे भारत में सबको बोल दिया जाता है कि भारत के नक्शे से खानसार को मिटा दिया जाए और जो कहेंगे खानसार वाले वो तुम्हें करना पड़ेगा। और खानसार इतनी बड़ी टेरिटरी बन जाती है इन लोगों के नज़र में कि पूरा भारतवर्ष डरता है हमारा खानसार से। इसलिए खानसार वालों से कोई भिड़ता नहीं है। और इन लोगों का सील जहाँ पास भी देखता है सब लोगों को जाने देता है। भाई इन लोगों का बिजनेस इतना बड़ा हो जाता है कि खानसार से बाहर कोई निकल नहीं पाता है, ना अंदर घुसने का जुर्रत करता है। इतनी बड़ी आर्मी के अंदर खड़ी हो जाती है भाई, देख के इंसान की फट के लपट जाती है पहले ही। फिर खानसार में लड़ाई झगड़ा सब चीज़ चालू हो जाता है। उसका बाप चल जाता है तो बाप का एक इच्छा रहता है, बोलता है कि मैं जीते जी वर्धा को सरदार की कुर्सी पे बैठना बैठे देखना चाहता हूँ। तो उसका भाई रुद्रा बोलता है ऐसा कभी होगा नहीं। उसका बाप को थोड़ा ज़रूरत के काम से बाहर जाना पड़ता है दोस्तों, इसलिए वहाँ पास ना लड़ाई चालू हो जाता है खानसार में। कोई भी किसी को भी मारने लगता है तो रुद्रा करता ये है कि अपने भाई को मारने के लिए निकल जाता है। और जिसको वो टेरिटरी दिया रहता है वर्धा, वो भी उसे भी अपनी कुर्सी चाहिए रहती है, इसलिए ना वो भी निकल जाता है रुद्रा को मारने के लिए, आई I mean mean Wardha को मारने के लिए। सबके सब मिलजुल के निकलते मारने के लिए। रातों रात हमला होता है वर्धा पे, बम बुम बुम बुर्र करके। इतना खतरनाक हमला होता है कि हमारा ये सरदार बाहर रहता है, उसके खिलाफ हमला होता है तो उसकी जो बहन रहती है वो तब तक गद्दी को संभालती है। तो तब तक सीज फायर का ऐलान होता है, ton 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 बात बजता है। तो बोलते हैं कि दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको कुछ चीज़ बताना चाहता हूँ कि हमारे प्रभास भैया के इतने सारे फ्लॉप मूवी देने के बाद भाई ये मूवी ने उनका करियर को टॉप पे लेके गया है। उसके लिए प्रभास भैया के लिए लिख दीजिएगा रेबल सुपरस्टार और बाहुबली सुपरस्टार, क्यों? क्योंकि उन दोनों मूवी के बाद इनका हर एक मूवी फ्लॉप होता चल गया, लेकिन हमारा ये सालार मूवी ने इनको फिर से टॉप पे पहुंचाया। इसी प्रकार हमारे भैया टॉप पे रहे और हमेशा रहे, यही हम भी चाहते हैं, उनके फैन भी चाहते हैं। चलिए वीडियो में फिर से बढ़ते हैं। तो जिस तरह से हमारे उस पर हमला होता है वर्धा पे, तो वर्धा को सबके सब पकड़ लेते हैं, मारने पीटने लगते हैं। फिर उसके ऊपर उसका भाई रुद्रा गन तान देता है, बोलता है आप क्या करोगे रुद्रा तुम बताओ। तो फिर तभी तभी सीज फायर का ऐलान होता है, उसकी बहन उसको बचा लेती है, टू टा टी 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 करते करते आखिरकार हमारे उसको बच ही जाता है आखिरकार वर्धा हमारे। लेकिन इतना हमला हुआ था तो डर तो हो ही जाता है। तो सीज फायर लगता है तो सब के सब अपनी अपनी सेना लिए आते हैं। कोई रशियन आर्मी लेके आता है, बोले तो दस हज़ार सैनिक, और कोई अफगानिस्तान की आर्मी लेके आता है पंद्रह हज़ार सैनिक, कोई छः हज़ार सैनिक लेके आता है भाई। तो उसका रुद्र वर्धा का भाई बोलता है भाई हमारे सैनिक कहाँ है, हमारे सिपाही कहाँ है? तो वर्धा बोलता है हाँ हम भी लाएंगे, हम भी लाएंगे, क्यों? क्योंकि इनके पास पैसे रहते नहीं हैं।
इसलिए ये लोग करते। तो वर्धा फंस जाता है कि अब वर्धा करे तो क्या करे, उसके चाचा लोग सबके सब बोलते हैं आप कुछ तो करना पड़ेगा वरना कि हम लोगों को ये लोग जीते जी मार देंगे, क्योंकि तुम्हारे पिताजी तो अभी है नहीं शहर में। बोले तो यहाँ पर तो खानसार में उसके पिताजी ने पूरा खानसार लाल हुआ पड़ा, खूनों की नदियाँ बह गई थी। और जिस प्रकार मैं आपको बोला था कि मन्नार कबीले वाले पूरे शहर पर हमला करके ले लेते हैं, बोले तो सौर्यांग कबीले को ख़त्म कर देते हैं, लेकिन नहीं, सौर्यांग कबीला जिंदा रहता है दोस्तों। क्यों? क्योंकि ना वो बोले तो सुरंग के नीचे उसके बच्चों को फेंका जाता है, तो उसमें से ना कुछ अभी खन्नार कबीले में मिल के रहते हैं, बने हुए हैं, लेकिन पीछे आगे क्लाइमैक्स मिलता है लोगों को। फिर इन पे जब हमला हुआ रहता है तो जिस तरह से हमारा बंदी बन जाता है बोले तो वर्धा, तो उसी प्रकार उसको छोड़ दिया जाता है, सीज फायर होता है। तो बाद में जो हमारा लड़की का जो पति रहता है वो बोले तो सौर्यांग कबीले का रहता है, लेकिन किसी को पता नहीं रहता कि पूरा खानसार में आग लग जाता है। भाई इतना हमला होता है, इतना हमला, तो फिर बाद में बोलता है कि मेरी वन मैन आर्मी आएगी। बोले तो कौन भाई, एक गाड़ी लेके निकलता है पजेरो, एक सीट खाली रहती है, उसमें कितनी बड़ी आर्मी आने वाली थी किसी को पता नहीं था। आज जब लेने जाता है भाई सबकी रूह कांप जाती है। वन मैन आर्मी बोले था रेबल स्टार सुपरस्टार प्रभास को लेके आता है भाई, वो क्या सीन था। लेकिन उसकी मम्मी आने नहीं दे रही थी। फिर बाद में लोहे की आवाज़ सुनती है तो पता चलता है कि वर्धा इन लोगों के लिए कितनी बड़ी कुर्बानी दिया था, अपनी टेरिटरी इनके हवाले किया था। फिर जाने देती है बोले तो हमारे प्रभास को, बोले तो देवा को, इस मूवी में हमारे प्रभास का नाम देवा है, तो बहुत मुसीबतों से जाती है। फिर जिस तरीके से सारे सारे लोगों की आर्मी आते हुए देखते हैं, इन लोगों का होशो हवा सब उड़ जाता है दोस्तों। यार इतनी भाई मेरी खुद यार हॉल में तो मैं चिल्ला बैठा था भाई, इतनी बड़ी सेना देख के भाई, रशियन आर्मी देख के मज़ा आ गया था। फिर अफगानिस्तान की आर्मी, फिर सीरियन आर्मी, फिर अफगानिस्तान की भाई कितना सीरिया की आर्मी, फिर लंदन की आर्मी, भाई कौन कौन से देश की आर्मी आ जाती है भाई। सबसे ताकतवर आर्मी तो भाई मुझे तो अफगानिस्तान की लगी थी भाई, इतनी बड़ी आर्मी खड़ी कर डालती है खुद के सैनिकों से बचने के लिए। तो वर्धा गया ही रहता है अपने भाई के पास, तो लेके आता है बोले तो वन मैन आर्मी। तो भाई जब एंट्री करवानी पड़ती है, एंट्री वाला बोलता है हूँ कितनी आर्मी है बताओ जल्दी बताओ, दस हज़ार की पाँच हज़ार। फिर बोलता है वन मैन आर्मी, बोलता है एक आदमी को लेने गया था भाई बंदा, एक आदमी को लेके आया और उसमें एंट्री किया एक आदमी का। भाई उन लोग हंस रहे थे, बोल रहे थे जहाँ दस दस हज़ार लोग हैं वहाँ पर से अकेला बंदा क्या करेगा तुम लोगों का। हाँ तो फिर जब जंग चालू होती है भाई, जंग थोड़ी ना इस तरह से चालू कर सकता था भाई। तो फिर ना एक ही रहता है उसमें विष्णु नाम का व्यक्ति, वो हमेशा लड़कियाँ लेके चल जाता था इसके यहाँ की। तो प्रभास को पता नहीं रहता है देवा को कि यहाँ क्या हो रहा है, लेकिन एक दिन देख लेता है। तो विष्णु को भाई जो भयानक मारता है, उसको एकदम हल्दी लगाता है, कलर मारता है, तिलक लगाता है, उसके बाद सोलह श्रृंगार करता है, उसके बाद गला हलाल करता है, फिर उसके बाद जंग चालू हो जाती है भाई, पूरी इन सबको सबके जेल में रख देता है, इन सबको पकड़ के। फिर बताता है कि विष्णु का बाप आता है, बोलने तूने मेरे बेटे को कैसे मारा? तो फिर उसका बाप को भी इसका इसने गला काट डालता है। खानसार में तो जंग छिड़ी थी साले ने तो और बड़ी जंग छेड़ दी थी भाई, और सबके सब इसके ऊपर गुस्सा थे। और फिर लास्ट में बोलता है क्या, ओके सॉरी भाई, सॉरी बोलने से क्या होता है यार, इतने लोगों को मार डाला इस बंदे ने और लास्ट में सॉरी बोलता है। फिर फिर ना उसका चा, उसका रुद्रा ने ना भाई जॉम्बी की सेना खड़ा कर रखी थी भाई। अब मालूम है रुद्रा ने जिस तरह से इसने देवा को लेके आया था, उसी प्रकार रुद्रा ने अपना दोस्त पंडित को बुलाता है। भाई पंडित यार ये छोटा मोटा आदमी नहीं है, सेकंड पार्ट में पता चलेगा पंडित है कौन। जिस तरीके से भाई पंडित और देवा की लड़ाई होगी ना सेकंड पार्ट में, मज़ा आ जाएगा। क्यों? क्योंकि ना भाई फर्स्ट पार्ट में ना जंग आधे पे ही ख़त्म हो गई, क्योंकि जब पीठ इसका फटता है ना तब दिखता है भाई तो सौर्यांग कबीले का बंदा है यार। ज़ॉम्बी को मार के जब निकलता है तो पता चलता है ये तो सौर्यांग कबीले का है दोस्तों यार। सबकी हँसी यार भाई, जो रोड पे लोग चिल्लाने लगे थे, हॉल पूरा का पूरा फट फुटा गया था दोस्तों यार इतने लोगों को, क्योंकि अकेला आदमी खन्नार और मन्नार तो कुछ उखाड़ नहीं पाए। सौर्यांग आ गया है अपना राजगद्दी लेने भाई, सबके सब चिल्लाने लगे थे भाई। सौर्यांग कबीला अभी भी जिंदा है, तो जो उसका जीजा रहता है वो अंदर ही अंदर पूरा सैनिक खड़ा कर रखा था। तो बाद में बोलता है कि हमारा राजा वापस आ गया, अब सब कोई को ख़त्म करेगा, क्योंकि सौर्यांग कबीले का राजा अभी भी जिंदा है दोस्तों। इसी प्रकार जंग खत्म होती है। फिर आगे का अब मैं बताता हूँ नेक्स्ट पार्ट में भाई बवाल नहीं होगा ना, मज़ा नहीं आएगा, क्योंकि मैं बता रहा हूँ। और नेक्स्ट पार्ट यार दोस्तों इसकी 2025 तक आएगी। अभी इसकी मूवी एक ठो आने वाली है हमारे प्रभास की, बोले तो संदीप वांगा रेड्डी के साथ स्प्रिट, भाई वो भी मूवी इसके साथ भाई मचाने वाले है, क्योंकि मैं बता रहा हूँ उसमें कॉप का रोल करने वाले हैं हमारे प्रभास। और जस्ट एडल्ट मूवी होने वाली है वो भी एनिमल की तरह भाई, क्योंकि बहुत तगड़ी मूवी थी एनिमल भी। और इसी प्रकार हमारे बोले तो स्प्रिट भी बहुत तगड़ी आने वाली है। अब भाई क्यों, क्योंकि भाई यार आप लोग हमारी वीडियो देखते हो तो यार लाइक और सब्सक्राइब नहीं करते हो, और लाइक और सब्सक्राइब किया करो यार। और चैनल में आगे बढ़ने से पहले और लाइक और सब्सक्राइब किया करो, और थोड़ा वीडियो को शेयर भी किया करो, क्योंकि हमारा इस, इस लाइन में नया चैनल है और आप ही लोग तो हो यार हम लोगों को आगे बढ़ाने वाले। और आप लोगों को मेरी एक्सप्लेनेशन कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब एक बार और दोस्तों यार बोल रहा हूँ लाइक और सब्सक्राइब प्लीज़ ठोक दिया करो यार, क्यों? क्योंकि उसकी माँ बहुत प्यार करती थी हमारे प्रभास से। और हाँ हमारे प्रभास ने इतनी सारी फ्लॉप मूवी दी, लेकिन सौ करोड़ से ऊपर सब मूवी कमाई है दोस्तों, इतना सोच लेना। प्रभास का ये कमबैक भाई बहुत भयानक कमबैक रहा है दोस्तों यार, बहुत भयानक ही कमबैक हमारे बोले तो करवा दिए हैं। चलो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं दोस्तों, जय हिंद जय भारत। ये भी पोस्टर आपको कैसा लगा प्रभास का?